नमस्कार दोस्तों, competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी अच्छे होंगे। और इस महामारी को लेकर NTA NET ने, आयोग ने भी परीक्षा की तिथि में परिवर्तन करने और जो रजिस्ट्रेशन की डेट है अप्रैल में, उस डेट को भी परिवर्तित करने के लिए विचार कर रहा है। तो आप लोग बिल्कुल भी परेशान ना हो। और अभी लॉकडाउन है, लाॅकडाउन में बहुत ज़्यादा बाहर निकलने की कोशिश ना करें। और पहले जो दिया गया नंबर है उस नंबर पर आप संपर्क कर लें आयोग से कि डेट क्या होगी। वैसे मैंने मैसेज डाल दिया है, कल आप लोगों को कंफर्म बता देंगे कौन सी डेट होगी और क्या परिवर्तन होगा। ये देखिए, आयोग ने अपने वेबसाइट पर डाला है, कोविड नाइन्टीन के खिलाफ एहतियात के तौर पर हमारा हेल्प डेस्क सीमित संसाधनों के साथ चल रहा है। परीक्षा संबंधी प्रश्नों के लिए हमें दिए गए नंबर पर संपर्क करें। यूएस सेक्शन के तहत अन्य सभी प्रश्नों के सभी प्रश्नों के लिए कृपया नियमित रूप से वेबसाइट देखें। ये भी कहा गया है कि आप वेबसाइट देखते रहें और जैसे भी कोई चीज़ होगी बताया जाएगा। या अधिक जानकारी के लिए आप सुबह साढ़े नौ बजे से शाम को साढ़े पाँच बजे तक आप संपर्क कर सकते हैं। आयोग ने यह मैसेज दिया है और उसने हेल्प के लिए दो चीज़ें दी हैं। पहला तो उसने दिया है वेबसाइट। आप अपने ईमेल आईडी से U G C net at the rate N T A dot A C dot in इस पर आप ईमेल कर सकते हैं। ईमेल करके आप सारी जानकारी ले सकते हैं। लेकिन टाइम का आप लोग ख्याल रखें। टाइम ये होगा, आप मैसेज डाल दीजिए साढ़े नौ बजे से साढ़े पाँच बजे तक आपको सूचना मिलेगी। इसी बीच में आप कॉल कर सकते हैं। कॉल के लिए जो हेल्पलाइन नंबर दिया गया है आप ये देखें, इस हेल्पलाइन नंबर को आप लोग नोट कर लें या इसका स्क्रीनशॉट ले लें। ये हेल्पलाइन नंबर है। इस नंबर पर आप फ़ोन करेंगे सुबह साढ़े नौ से शाम साढ़े पाँच बजे के बीच, तो आपको बता दिया जाएगा कि रजिस्ट्रेशन डेट क्या होगी, परिवर्तित होगी या नहीं होगी, या परीक्षा की डेट अगली कौन सी होगी, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। आज मैंने मेल कर दिया है और हो सकता है जैसे ही मेरे पास मेल आता है, उसका जवाब आता है, वैसे ही आप लोगों को हम इन्फॉर्म करेंगे। फिर भी आप लोग अगर फ़ोन करना चाहें तो इस नंबर पर कल फ़ोन करके आप पता कर लें। जो भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको इस नंबर पर मिल जाएगी, ये आयोग का नंबर है। और या अगर आप मैसेज करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर ईमेल कर दें, U G C net at the rate N T A dot A C dot in पर आप ईमेल कर दें तो भी आपको मैसेज आ जाएगा।
तो इस तरीके से ये परिवर्तन कुछ होना है। अब क्या होगा परिवर्तन, वो जब मैसेज आएगा तभी कंफर्म होगा। और वेबसाइट बराबर आप लोग चेक करते रहें, अपनी पढ़ाई घर पर रहिए, घर पर पढ़ाई करते रहिए। कोई बहुत ज़्यादा आगे पीछे परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत तो परिवर्तन होगा ही। और अपना ख्याल आप लोग बनाए रखें। लाॅकडाउन में सरकार की मदद करें, आप घर से बाहर ना निकलें और अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। Best of luck.